अस्सलाम वालेकुम आज हम हैश नंबर थ्री करेंगे। हैश नंबर थ्री में क्लास वर्क में काम जा रहा है place value page number four and five book work and homework में जा रहा है लर्न टेबल ऑफ़ टू। अब जो क्लास वर्क जा रहा है page number four and five वो आपको बुक में ही करना है, ठीक है? सबसे पहले आप पेज नंबर पेज पे सबसे टॉप पर डेट मेंशन करेंगे, ठीक है? पेज नंबर फोर है ये। क्वेश्चन है how many tens how many ones count and write अब आपको इसमें देखना है कि कितने टेंस हैं और कितने वंस हैं। Four five six seven eight nine ten ठीक है, कितनी पेंसिल्स हैं? टेन मतलब इसको क्या माना जाएगा? लेकिन माना एक ही जाएगा। पेंसिल्स को नहीं गिनेंगे। हम ये देखेंगे, ये एक बॉक्स बना हुआ है, ठीक है? अब यहाँ देखेंगे, यहाँ कितनी पेंसिल्स हैं? वन टू एंड थ्री अब यहाँ है एक बॉक्स में कितनी पेंसिल्स हैं? टेन तो ये क्या हो जाएगा? वन टेन एक बॉक्स में कितनी पेंसिल्स हैं? टेन तो हम क्या लिखेंगे? वन टेन और यहाँ पर अलग से वंस मतलब एक होता है मतलब अब अब देखेंगे कि एक एक कितनी पेंसिल्स हैं। वन टू एंड थ्री तो कितनी हुई? Three ones is equals to thirteen one three thirteen इसी तरह बी पे आ जाते हैं। अब बी में देखें कितने बॉक्स हैं, ठीक है? One and two one and two अब ये देखेंगे कि एक में कितनी थी? टेन थी। टेंस हो गए, ठीक है? तो डैश में क्या आएगा? बॉक्स काउंट करके लिखेंगे डैश में। कितने बॉक्स है? वन एंड टू तो इधर क्या लिखेंगे हम? टू ठीक है? टू टेंस कितने पेंसिल्स हैं? टेंस टू टेंस अब यहाँ काउंट करेंगे। One two three four five six six ones क्या है? Six ones two tens six ones is equals to twenty six two six twenty six ठीक है? अब इसी तरह पेज नंबर फाइव पे आ जाते हैं, जिसमें राइट द नंबर्स आपको नंबर्स लिखने हैं। यहाँ लिखा हुआ है three tens and six ones is equals to thirty six five tens and three ones is equals to fifty three five three fifty three अभी नीचे write in words write in words में आपको क्या करना है? नंबर्स में नहीं दिया हुआ आपको। टेंस और वंस में दिया हुआ है आपको वर्ड्स में लिखना है। जैसे कि four tens and forty four tens and five ones तो अब इसको किस तरह लिखेंगे हम नंबर में? फोर्टी फाइव अब फोर्टी फाइव के आपको यहाँ पर क्या लिखनी है? स्पेलिंग लिखनी है।
Seven tens and two ones. Seven tens and two ones is equals to seventy two. Seventy two की क्या लिखनी है यहाँ पर? स्पेलिंग लिखनी, ठीक है? इसी तरह आपको बाकी सारा भी करना है, ठीक है?